दोस्तों, कल मध्यप्रदेश के भीतर कुछ ऐसा हुआ कि जैसे मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को ऐसा लग रहा हो कि जैसे कोई उनकी कुर्सी उनसे छीन कर ले जाएगा, और उसके चलते पुलिस ने वहां पर ऐसा कुछ किया जो शायद ये कहने पर हमें मजबूर कर रहा है कि पुलिस वहां पर कानून की तामील कर रही थी या फिर शिवराज के हुक्म की तामील, या फिर मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल की पुलिस को Transfer यानी कि तबादले का डर सता रहा था, जिसके चलते उन्होंने इस प्रकार का कृत्य किया। आखिर क्या हुआ मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल में और किस पर हो गई कार्यवाही, बताते हैं आपको इस video में। नमस्कार, मैं हूं गिरिराज शर्मा और आप देख रहे हैं Saral Talk. दोस्तों, सभी से एक ही अपील है कि इस आवाज को सब्सक्राइब कीजिए और इसे सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। दोस्तों, मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल में चयनित शिक्षक और बेरोजगार युवा एक साथ पहुंचे। हालांकि दोनों के विरोध प्रदर्शन की जगह अलग-अलग थी। सबसे पहले बात कर लेते हैं बेरोजगार युवाओं की। बेरोजगार युवाओं पर भोपाल की पुलिस ने इस तरीके से लाठियां भांजी जैसे कि कोई आतंकवादी हो, टेररिस्ट हो, तालिबानी हो। ऐसा लग रहा था कि भोपाल की पुलिस को बहुत दिनों से मुजरिमों के ऊपर लाठियां चलाने का मौका नहीं मिला, इसीलिए बेचारे बेगुनाह और सीधे साधे बच्चों पर लाठियां भांजकर अपने शौर्य को प्रदर्शित कर रही थीं। क्या भोपाल पुलिस इसी प्रकार की लाठियां कभी नेताओं पर चलाती है? जब नेता प्रदर्शन करते हैं कोरोना के काल में, तब क्या पुलिस का शौर्य गायब हो जाता है? पुलिस के कंधों के सितारे गायब हो जाते हैं? ये आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। आपको बता दें कि बेरोजगारों ने कल आंदोलन किया था, जिसके चलते गोपाल प्रजापत जो एक शिक्षक हैं, उन्हें पुलिस की लाठियां खानी पड़ी। कदर उन्हें मारा गया जैसे कि वो कोई आतंकवादी हो, कोई गुंडे हो, न कि एक शिक्षक। यह घटना शर्मसार करने वाली है मध्यप्रदेश को और साथ ही साथ पुलिस के व्यवहार को भी कहीं ना कहीं शर्मसार कर रही है, क्योंकि ये बेचारे बेरोजगार युवा रोजगार की मांग करने के लिए आए थे, शिवराज सिंह चौहान मामा से मिलने के लिए आए थे, लेकिन मामा ने तो भांजों पर लाठियां चलवा दी। क्या मामा को भांजों के प्रति इस प्रकार के लिए पाप मिलेगा? गुनाह होगा? ये गुनाह की श्रेणी में आएगा या फिर पुण्य की श्रेणी में आएगा? दोस्तों, कमेंट में बताते चलिएगा। अब बात कर लेते हैं चयनित शिक्षकों की। ये मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल में लगभग पांच से छह हजार पहुंचे। बेचारों की एक ही मांग थी, ये ये नहीं चाहते थे कि सीएम हमें अपनी कुर्सी दे दें, ना ही इन्होंने कोई सरकार गिरा करके कोई नई सरकार बनाई। ये तो केवल अपनी नियुक्ति को मांगने के लिए आए थे, जिसके लिए कई सालों से गुहार लगा रहे हैं। इंदर सिंह परमार से गुहार लगा चुके, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से कई बार गुहार लगा चुके, यहां तक कि नागरिक उड्डयन मंत्री सिंधिया जी से कई बार गुहार लगा चुके, जो जनसेवक बनते थे बहुत बड़े, उनके साथ में जो विधायक congress छोड़कर के bjp में आए, उनसे भी कई बार गुहार लगाई अपने अपने क्षेत्रों में, लेकिन इन विचारों को नियुक्ति नहीं मिली। अब बात कर लेते हैं भोपाल के डीआईजी साहब इरशाद वली जी की। ये इनके पास पहुंचे समझाने के लिए। हालांकि इनकी कुछ बातें सही थी कि आप इस तरीके से प्रदर्शन मत कीजिए, ऐसे तो हर कोई करेगा, लेकिन कुछ बातें हम पचा नहीं पा रहे हैं। जैसे कि जब चयनित शिक्षकों ने कहा कि हमें कोई और स्थान दे दीजिए बैठने के लिए, तो इन्होंने मना कर दिया।
करेंगे कि सड़क को घेर के रखेंगे, बैंक है यहाँ पे, लोगों के मकान है यहाँ पे, ये तो गलत है। हम कोई जगह नहीं, आपकी निर्धारित जगह आपका घर है, आपके बच्चे वेट कर रहे हैं, आपका परिवार वेट कर रहा है, आप वहां जाइए।
क्या डीआईजी साहब को ऊपर से किसी का आदेश आया था कि आप इनको प्रदर्शन के लिए जगह मत दीजिए? आज महात्मा गांधी होते तो इरशाद वली जी की बात को सुनकर के दुखी हो जाते कि आंदोलन के लिए आप जगह ही नहीं दे रहे हैं। इन्होंने तो यूपीएससी की पढ़ाई भी की होगी, उसके बाद बने होंगे। डीआईजी साहब ने कई ज्ञान की बातें भी कही कि कानूनी प्रक्रिया का पालन कीजिए, आप इंतजार कीजिए, एक प्रोसेस होता है, प्रक्रिया होती है। कई बार क्या होता है व्यवहारिक जीवन में कि बोलना आसान होता है। क्या डीआईजी साहब खुद की नौकरी के लिए चार साल इंतजार किए हैं? अगर किए हैं और फिर कह रहे हैं तो तो ठीक है, लेकिन नहीं किए हैं तो कहने के लिए कहना ठीक नहीं है। हालांकि उनकी ड्यूटी होगी, हो सकता है कि उनकी अंदर की मानवता जागी हो, लेकिन भीतर से सोचा हो कि अगर बच्चों के हित में कुछ फैसले लेते हैं तो शायद Transfer का तोहफा ना मिल जाए, मंत्रालय में ना बिठा दिया जाए, किसी और को डीआईजी ना बना दिया जाए। हो सकता है जिस तरीके से मध्यप्रदेश में अधिकारियों को लेकर के सरकार का ये व्यवहार है, ias लोकेश जांगिड़, आप सभी ने नाम सुना होगा, ईमानदारी से काम कर रहे थे, कहां पहुंचा दिया? मंत्रालय। एसडीओ वन विभाग की श्रद्धा पंडरे अच्छी कार्रवाई कर रही थी चंबल में, कहां पहुंचा दिया? वहां। यानी कि शिवराज सरकार का साफ दृष्टिकोण है, भ्रष्टाचार कीजिए, हमारे अनुसार चलिए तो पदों पर रहेंगे, वरना Transfer के तोहफे दे दिए जाएंगे। लेकिन मध्यप्रदेश की शिवराज सरकार को समझना चाहिए कि जिन बच्चों के साथ, शिक्षकों के साथ वो व्यवहार कर रही है, ये मानवीयता तो बिल्कुल नहीं है, ये एक प्रकार का दानवीय व्यवहार है जो सरकार के द्वारा किया जा रहा है। एक तस्वीर आपको और दिखा देते हैं। महिला है, प्रदेश की बेटी है, पढ़कर के शिक्षक बनी, पुलिस इस तरीके से इसको ले जा रही है कि जैसे इसने कहीं ए के फोर्टी सेवन से हमला किया हो, तीनों तरफ से घेर करके इसको ले जा रही हैं कि जैसे इसने कोई गुनाह हो। ये बेचारी राखी बांधने के लिए आई थी मामा जी को, लेकिन इस शर्मिंदगी का विषय है कि bjp का एक नेता इनसे राखी बंधवाने नहीं आया। इसे शर्मिंदगी कहेंगे या फिर गर्व का विषय? दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और video को हर जगह ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। अगले video में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।